कंसेप्ट कि how to explain the electronic behaviour. तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए जो सबसे पहले हमारे पास था that was the free electron theory. तो फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी एक्चुअली ये इक्विवेलेंट थ्योरी थी, जैसे थर्मल फिजिक्स में गैस मॉडल है, गैस मॉडल कह दो या इसको कहते हैं काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस। तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस से मिलता जुलता एक मॉडल प्रपोज किया गया था, जिसमें ये माना गया था कि जो कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, those conducting electrons are just like the gas molecules in a gas chamber. उस बेसिस पर ये इसको ड्रूड मॉडल भी कहते हैं, ड्रूड जिन्होंने इसको, पीटर ड्रूड जिन्होंने इसको कंसेप्चुलाइज किया था। तो free electron, free electron model, इसको फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी कहते हैं, जो कि बेसिकली गैस मॉडल पर, gas kinetic theory of gases के ऊपर डिपेंड कर रही थी, उसी को मतलब उसी से मिलती जुलती ये एक थी। कुछ हद तक इसमें सक्सेस मिली। इससे हमने देखा कि कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी चाहे थर्मल कंडक्टिविटी हो चाहे इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हो, वो चीज़ें इससे एक्सप्लेन हो पा रही थी। इसी मॉडल से हमने ये देख लिया कि आखिर रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट क्या है, रेजिस्टेंस कैसे आता है, वो भी, वो कॉन्सेप्ट भी हमें मालूम चल गया। इसी मॉडल से हमें ये पता चला कि ओम लॉ को कैसे फिजिकली एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो ओम्स लॉ को भी इसी फ्री इलेक्ट्रॉन मॉडल ने काफ़ी हद तक एक्सप्लेन कर दिया। लेकिन उसके बाद इसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई। उन प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम ये थी कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी तीन तरह के मटेरियल में तीन तरह की थी। कंडक्टर जो थे उसमें कंडक्टिविटी बहुत ज़्यादा, इंसुलेटर्स में कंडक्टिविटी बहुत कम, लगभग जीरो, और इन दोनों के बीच में एक था जिसको कि नाम दिया जा रहा था सेमीकंडक्टर, जिसे कंडक्टिविटी कंडक्टर से कम थी लेकिन इंसुलेटर से ज़्यादा थी। अब फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी के हिसाब से इस तरह का बाइफिकेशन नहीं होना चाहिए। फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी कहती है जहां नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वहां कंडक्टिविटी होगी, और जहां नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है वहां कंडक्टिविटी नहीं होगी। तो जो सेमीकंडक्टर्स है इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे, ये फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी पूरी तरह से असफल हो रही थी। अब जब ये असफल हो रही थी तो फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी का जो सबसे मेन अजम्पशन था उस पर अटैक किया गया। आखिर हम किसी पार्टिकल को फ्री कब कहते हैं? फ्री तब कहते हैं जब उसके ऊपर कोई फोर्स ना लगे। और हमें मालूम है कि फोर्स जो होता है वो निगेटिव ग्रेडियंट होता है पोटेंशियल का, तो अगर फोर्स ना लगे इसका मतलब वहां कोई पोटेंशियल ना हो। तो फ्री का मतलब ये होता है एक ऐसी कंडीशन जहां हमारे पास पोटेंशियल ना हो। तो ऐसी स्थिति में जो टोटल एनर्जी होती है, जो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम होती है, उसमें से अगर पोटेंशियल एनर्जी वाला पार्ट जीरो हो जाए और सिर्फ काइनेटिक एनर्जी ही टोटल एनर्जी के बराबर हो, तो इस कंडीशन को हम फिजिक्स में फ्री पार्टिकल अजम्पशन कहते हैं। मतलब टोटल एनर्जी का केवल काइनेटिक एनर्जी के बराबर होना या पोटेंशियल एनर्जी का जीरो मानना, ये फ्री पार्टिकल अजम्पशन होता है। अब जब ये माना गया कि पोटेंशियल होता है तो ये कहा गया कि नहीं भाई पोटेंशियल को जीरो नहीं मान सकते हैं, it is existed, potential exist करता है। तो जब पोटेंशियल एग्जिस्ट करता है तो किस तरह का होता है? तो जो ब्लॉच थे, फ्रेडरिच ब्लॉक्स, फेलिक्स ब्लॉच, उन्होंने एक अजम्पशन किया कि ये जो पोटेंशियल है ये पीरियोडिक होगा। पीरियोडिक मतलब जैसे साइनोसॉइडल होता है पीरियोडिक, कि एक खास तरह का बिहेवियर शो करता है, एक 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 खास तरह के पैटर्न को बार बार रिपीट किया जाता है, तभी इसको पीरियोडिक कहते हैं। तो फेलिक्स ब्लॉच ने इस बात को अज्यूम किया कि हम अपने इस पोटेंशियल को पीरियोडिक माने, और इसके पीछे उनके पास रीजन ये था कि क्रिस्टल के अंदर हम ये मानते हैं कि जो एटम्स हैं वो एक रेगुलर तरीके से अरेंज हैं, तो वन डायमेंशनल लो तो रेगुलर एटम अरेंज है, इन सारे एटम्स ने अपने अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए हैं, तो आप कह सकते हो ये आयन की एक चेन है, lattice chain, one dimensional lattice chain है। तो जब कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ से मूव करेगा, इलेक्ट्रॉन निगेटिव पार्ट के लिए आयन पॉजिटिव है, तो ऑब्वियस सी बात है एक समय ऐसा आएगा कि इलेक्ट्रॉन सबसे क्लोजली इंटरेक्ट करेगा इन आयनों से। देखो जब यहाँ से गुजर रहा है तो इस समय आयन और इलेक्ट्रॉन के बीच की डिस्टेंस सबसे कम है। तो इस पर्टिकुलर कंडीशन में वहां पर जो अट्रैक्शन फोर्स होगा वो मैक्सिमम होगा इलेक्ट्रॉन और इस आयन के न्यूक्ल आयन के बीच में। तो जो इसकी इस इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी है उस एनर्जी में सिर्फ काइनेटिक एनर्जी नहीं रहेगा, थोड़ा सा पोटेंशियल एनर्जी भी आ जाएगी, क्योंकि अट्रैक्शन होगा, एक फोर्स महसूस होगा। तो जहां फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी में ये मान रहे थे किसी तरह का कोई फोर्स नहीं होता, वहां फेलिक्स ब्लॉच कह रहे थे कि नहीं भाई कोई ना कोई फोर्स तो यहाँ मानना पड़ेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो होता ही है, उसको हम निगलेक्ट नहीं कर सकते। तो अब उन्होंने कहा, क्या कहा कि ये जो आयंस हैं, these ions are like the trap, जैसे ट्रैप जैसे हैं, फंदे जैसे हैं। जैसे जानवरों को पकड़ने के लिए फंदे लगाए जाते थे जंगलों में जब शिकारी लोग शिकार करते थे, तो वैसे ही ये ट्रैप हैं जो कि मूव करने वाले इलेक्ट्रॉन को पकड़ना चाहते हैं, उनको कैप्चर करना चाहते हैं। अब फंदे कह लो या ऐसा कह लो कि these these ions are like well, जैसे मान लो ऐसा लग रहा है कि यहाँ कुआं, यहाँ एक कुआं है जिसमें पार्टिकल ट्रैप होना चाह रहा है, यहाँ ठीक है, यहाँ एक कुआं है, यहाँ एक कुआं है। तो इस तरह से हम मान सकते हैं कि जितने आयन हैं सब आयन इलेक्ट्रॉन को ट्रैप करना चाहते हैं, तो these ions are behaving like the well.
अब चूँकि सारे आयन पीरियोडिक तरीके से अरेंज हैं तो अगर हम इनका पोटेंशियल वेल वाला स्ट्रक्चर बनाएँ तो आप इसको जैसे ये हमने बनाया है यहाँ पर इस तरह का बना सकते हैं। जस्ट अ मोमेंट, जैसे ये हमने बनाया है यहाँ पर, एक वेल ये है, देखो ये वेल है, ये वाला हिस्सा वेल वाला हिस्सा है, ये आयन के सामने वेल वाला हिस्सा है, ये वेल वाला हिस्सा है। इस तरह का हम पीरियोडिक वेल अरेंजमेंट बना सकते हैं कि बहुत सारे कुएँ खुदे हैं, एक के बगल एक के बगल एक सीधे। इसको एक और तरीके से देखो, अगर इसको देखो थोड़ा सा, इसको हम अभी तो यहाँ पैराबोलिक सा है, अगर इसको थोड़ा सा हम रफली कह दें तो आप ऐसे मान सकते हो कि जैसे यहाँ से बनाए, ये एक वेल बन गया, फिर ये एक वेल बन गया, फिर ये एक वेल है बराबर गहराई के, फिर ये एक वेल है, इस तरह से। तो आप देख रहे हो जहाँ ये वेल वाला स्ट्रक्चर है, जो कि आयन जहाँ है, जो कि इलेक्ट्रॉन को ट्रैप करना चाहता है, उसको हमने इस तरह से दिखाया। ये एक वेल है, यहाँ एक वेल है, यहाँ एक वेल है, यहाँ एक वेल है। अब इसको एक और तरीके से देखो, ऐसा लग रहा है कि ये दो वेल जो हैं, एक वेल ये है, एक वेल ये है, इन दोनों के बीच में एक वॉल है, है ना। यहाँ ऐसा, अब ये ऐसा लग रहा है कि एक वॉल है और एक इलेक्ट्रॉन जो मूव करेगा तो उसको पहले ये वॉल दिखाई पड़ेगी, फिर दूसरी वॉल दिखाई पड़ेगी, फिर तीसरी वॉल दिखाई पड़ेगी, फिर चौथी वॉल दिखाई पड़ेगी। तो यहाँ थोड़ा सा अपना नजरिया बदलिए, आप ऐसा देखिए कि यहाँ जो पोटेंशियल वेल हैं, तो दो पोटेंशियल कुएँ, जो कुएँ हैं पोटेंशियल, उनके बीच में जो वो उभार वाला हिस्सा है वो एक दीवार की तरह से है। तो हम इसको दो तरीके से देख सकते हैं, या तो हम कहें कि हमारे पास पीरियोडिक वेल है, या हम कहें हमारे पास पीरियोडिक वॉल्स हैं। दोनों नजरियों से आप इस प्रॉब्लम को देख सकते हो। अब फेलिक्स ब्लॉच ये कहते हैं कि अगर आपने यहाँ पे कुछ, जैसे मान लो इसको बनाना चाहें तो सपोज ये हो गया जीरो, ये थिकनेस ए है, मतलब इतनी थिकनेस को हम ए मान लें और इतनी थिकनेस को हम बी मान लें। क्योंकि जीरो के लेफ्ट साइड में ले रहे हैं तो इसको माइनस बी माने, और जीरो के राइट साइड में है तो ये प्लस ए है। तो एक वेल, एक वॉल, ये वॉल है, दीवार है, और उसके बगल में जो ये स्ट्रक्चर इसको वेल कह रहे हैं, तो वेल की जो चौड़ाई है वो ए है और जो वॉल की चौड़ाई है वो बी है। और आइडियली हम मानते हैं A is equal to B. तो इसका मतलब हो जाएगा all the wells are equally separated. सारे वेल्स जो हैं वो सब इक्वली सेपरेटेड हैं। और पोटेंशियल का ये है कि अगर आपने एक जगह माना कि पोटेंशियल हमारा ये है, सपोज हमारा पोटेंशियल है u at any point x is same as u at x plus a, ठीक है। अगर हम कह रहे हैं यहाँ पर इस जगह पर जो पोटेंशियल है वही पोटेंशियल यहाँ होगा, फिर वही पोटेंशियल यहाँ होगा, वही पोटेंशियल यहाँ होगा, वही पोटेंशियल यहाँ होगा, वही पोटेंशियल यहाँ होगा। तो सारा जो पोटेंशियल है वो एक पीरियोडिक तरीके से अरेंज है। इसीलिए हम कहेंगे कि जब पार्टिकल मूव कर रहा है, इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, तो जब इस आयन के सामने गुजरा तो उसने जो पोटेंशियल महसूस किया उतना ही पोटेंशियल दूसरे आयन के सामने, उतना ही तीसरे, उतना ही चौथे, उतना ही पांचवे, और इसी तरह से जितने भी आयंस होंगे सबके सामने से जब गुजरेगा इलेक्ट्रॉन तो वो बराबर मात्रा में पोटेंशियल ही महसूस करेगा। ऐसा नहीं है कि पहले से टकराया था उससे ज़्यादा पोटेंशियल महसूस हुआ था और आखिरी के बगल से गुजरा तो वहाँ पोटेंशियल जाते जाते बहुत कम महसूस हुआ, ऐसा नहीं होगा। ये कुछ अजम्पशंस थे। तो अगर हम इस सिचुएशन के लिए श्रोडिंगर इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो ब्लॉच ने कहा कि उस श्रोडिंगर इक्वेशन का जो सोल्यूशन होगा वो ऐसे लिखा जाएगा। The solution of Schrodinger equation in periodic potential will be, ये आर है कोई, it is मान लो k is equal to U K function of R E की पावर आई के आर। अगर वेक्टर में लिखें तो ये, यहाँ के क्या है, two pi by lambda wave constant या wave vector, r is the propagation distance. This is, this is called Bloch function. और इस ब्लॉच फंक्शन की प्रॉपर्टी क्या है, जो पोटेंशियल, जो फंक्शन की वैल्यू आर पे होगी वही फंक्शन की वैल्यू आर प्लस ए पे होगी। A is the periodic distance. Okay, so a is the periodic distance. इस तरह से एक श्रोडिंगर इक्वेशन का पॉसिबल सॉल्यूशन कैसा हो सकता है, इसको, इसको पहली बार ब्लॉच ने समझाया था और इसीलिए इस तरह के सॉल्यूशन होने की जो रूल है इसको हम ब्लॉच थ्योरम कहते हैं। तो ब्लॉच थ्योरम जो है वो असल में एक थ्योरम है जो बताता है कि किसी पीरियोडिक पोटेंशियल स्ट्रक्चर से जब हमारा इलेक्ट्रॉन गुजरेगा और हम उस इलेक्ट्रॉन के लिए श्रोडिंगर इक्वेशन सॉल्व करना चाहेंगे तो हमारे श्रोडिंगर इक्वेशन का पॉसिबल सॉल्यूशन कैसा होगा, ये एक थ्योरम है जिसको ब्लॉच थ्योरम कहते हैं। चलो बच्चों, अब हम इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉडल पढ़ने वाले हैं, आपके सिलेबस का है, that is the Kronig Penney model.
Kronig and Penney model, Kronig and Penney model. दो फिजिसिस्ट थे, influenced by Einstein and Heisenberg, Bloch, colleague of Bloch. तो ब्लॉच का जब सजेशन आया तो इन दोनों लोगों ने एक मैथमेटिकल मॉडल डेवलप किया। और जैसा कि ब्लॉच का सजेशन था कि आप पीरियोडिक पोटेंशियल मान लें, तो ऐसा ही क्रिस्टल लैटिस को उन लोगों ने एक पीरियोडिक पोटेंशियल के फॉर्म में माना। तो आप मान लो ये पीरियोडिक पोटेंशियल है जिसकी जो हाइट है ये वैल्यू v है और यहाँ पे वैल्यू जीरो है, और कोई इलेक्ट्रॉन है जो इसको अप्रोच कर रहा है जिसकी एनर्जी E है। अब हम इसकी थिकनेस माने तो ये जीरो मान लो तो ये A है और ये वैल्यू माइनस बी है। माइनस इसलिए चूंकि हम जीरो के लेफ्ट में जा रहे हैं। तो नॉर्मली ये जो थिकनेस है और जो यहाँ की थिकनेस है ये दोनों सेम है। तो अगर आप इसको वेल कह रहे हो, इसको वॉल कह रहे हो, तो well and wall both are, are of equal dimension. तो इस हिसाब से हम ये देख रहे हैं, अगर हम इसको ध्यान से देखें तो ध्यान से देखने हमें लगेगा कि ये एक पूरा स्ट्रक्चर है। देखो यहाँ से ये पूरा स्ट्रक्चर, आई होप आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ये स्ट्रक्चर है ना, ये एक स्ट्रक्चर है, इसको मैं रेड से बना रहा हूँ। ये स्ट्रक्चर बार बार रिपीट हो रहा है। देखो यहाँ पर भी वही स्ट्रक्चर रिपीट हुआ, यहाँ पे देखो यही स्ट्रक्चर रिपीट हुआ, फिर देखो यही स्ट्रक्चर रिपीट हुआ। तो ये हमारा जो इस तरह का स्ट्रक्चर बन रहा है, ये इस तरह का ये स्ट्रक्चर बार बार रिपीट हो रहा है और रिपीट होने की वजह से हम एक सीरीज ऑफ पोटेंशियल पा रहे हैं। तो इस स्ट्रक्चर का ये जो थिकनेस है ये बी है और ये जो एरिया है ये जो थिकनेस है ए है। तो हम कहेंगे कि हमारा पास, हमारे पास जो पूरा स्ट्रक्चर है इसकी टोटल वैल्यू कितनी है, ए प्लस बी। तो after A plus B distance, this is distance B, this is distance A, after A plus B distance we get a repetition. हमको फिर से यही मिल गया। फिर से अगर यहाँ जीरो मानोगे तो ये वैल्यू माइनस बी हो जाएगी, ये वैल्यू ए हो जाएगी। फिर इसको जीरो मानोगे तो ये वैल्यू माइनस बी हो जाएगी, ये ए हो जाएगी। तो हम यहाँ पर क्या पा रहे हैं, we have a periodic potential, हमारे पास एक पीरियोडिक पोटेंशियल है और पीरियड कितना है, periodic potential of period A plus B, A plus B period का ये हमारा पोटेंशियल है। ठीक है, इस तरह के अजम्पशन को जब माना तब अब श्रोडिंगर, अब, अब क्रोनिग एंड पैनी ने एक मॉडल डेवलप किया। तो मॉडल से पहले उन्होंने पोटेंशियल प्रोफाइल क्या ली, तो इन्होंने पोटेंशियल प्रोफाइल थी वो ऐसे लिया कि V is such that कि V is zero At x less than a but more than zero. देखो यहाँ पर ये वाला हिस्सा है ना, तो अगर हम इस डिस्टेंस को x ले रहे हैं तो अगर x की वैल्यू a से कम और जीरो से ज्यादा होती है तो जीरो ये है, a ये है, a से कम यानी इधर, जीरो से ज्यादा मतलब इधर। तो ये जो हिस्सा है जो मैंने यहाँ शेडेड किया है, इस हिस्से में पोटेंशियल कितना है, जीरो है। लेकिन पोटेंशियल की वैल्यू v हो जाती है कब, जब आपके लिए x से जीरो और माइनस बी से कम होता है। यानी जब आप इस रीजन में रहोगे, माइनस बी से कम रहो लेकिन जीरो से ज्यादा रहो, तो यहाँ पर आपको v की वैल्यू दिखाई पड़ेगी। ये आपके पास v की वैल्यू है। तो जो हमने ग्राफ बनाया है, डायग्राम बनाया है, उसको रिप्रेजेंट करता हुआ ये हमारा पोटेंशियल प्रोफाइल हो गया। अब क्या करना है, अब इसके लिए हम श्रोडिंगर इक्वेशन लिखेंगे। तो बच्चों ऐसा करते हैं, नाम दे देते हैं कुछ। ये वाला जो हिस्सा है, जो पहला हिस्सा दिखा रहा है, जो पहला दिखा रहा है, इसे कहते हैं रीजन वन, आर वन। और ये जो दूसरा हिस्सा है इसे कहते हैं रीजन टू, यानी कि आर टू। सो अब हम क्या करें, अपने पास श्रोडिंगर इक्वेशन को सॉल्व करना है हमें, तो हम दो रीजन्स यहाँ पर बना सकते हैं। तो हम लिखेंगे कि we will solve the Schrodinger equation for region one. तो श्रोडिंगर इक्वेशन कैसे लिखी जाती है, d two psi by d x square, जो कि एक्स में ले रहे हैं, two m by h cross square E minus V psi is equal to zero. This is what? This is time independent Schrodinger equation. इस टाइम इंडिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन है। अब हम क्या लिखेंगे आर वन के लिए? रीजन नंबर वन में क्या है? रीजन नंबर वन में we zero होता है, और मान लें जो वेव फंक्शन है उस वेव फंक्शन को हम लिखें साई वन। रीजन नंबर वन की बात कर रहे हो ना, तो इसलिए वेव फंक्शन को साई वन कर देते हैं। दस श्रोडिंगर इक्वेशन बिकम्स, देखो भाई ये इक्वेशन कैसे हो जाएगी, d two psi one by d x square two m by h cross square, E minus V होता है तो ई वी जीरो है तो E psi one is equal to zero. समझ रहे हो ना? श्रोडिंगर इक्वेशन में we zero कर दो और फर्स्ट रीजन की बात है तो साई को साई वन के बराबर कर दो।
हम्म, तो अब हमारे पास क्या हो जाएगा, अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करें तो अब आप लिखोगे let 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 k k one square is two M E by h cross square. देखो ये जो पूरा टर्म है, ये जो पूरा टर्म है इसको हम एक कोई टर्म के वन मान लें। दस अगर ऐसा मान लोगे तो आपके पास इक्वेशन आ जाएगी d two psi one by d x square plus plus k one square psi one is equal to zero. तो रीजन नंबर वन के लिए हमारे पास जो श्रोडिंगर इक्वेशन होगी इसको वन मान लें। तो रीजन नंबर वन के लिए जो श्रोडिंगर इक्वेशन होगी ये होगी, और इस इक्वेशन को हम मान लें इक्वेशन नंबर ए। तो इक्वेशन नंबर ए उस कांस्टेंट की वैल्यू जिसको हम के वन कह रहे हैं, और इक्वेशन नंबर वन जो है श्रोडिंगर इक्वेशन है। अब हम क्या करते हैं, रीजन नंबर टू की बात करते हैं। रीजन नंबर टू में क्या होता है, v की वैल्यू, पोटेंशियल की वैल्यू v है, पोटेंशियल की वैल्यू v है, और हम वेव फंक्शन को क्या मान लें, क्योंकि रीजन नंबर टू है तो वेव फंक्शन को टू मान लें। तो हमारी इक्वेशन हो जाएगी psi two by del two psi two by del x square plus two m h cross square E minus V psi two is equal to zero. एक चीज देखो डायग्राम में देखना, डायग्राम में एक चीज आप देखिए कि आपने जो एनर्जी मानी है वो एनर्जी इस पोटेंशियल वैल्यू से कम है। देखो ये एनर्जी आपने मानी है पोटेंशियल वैल्यू से कम है, क्योंकि अगर एनर्जी पोटेंशियल वैल्यू से ज्यादा होगा तो ये इलेक्ट्रॉन बिना पोटेंशियल को देखे चला जाएगा। तो अगर आप चाहते हो कि हमारा पार्टिकल जब गुजरे और सारे पोटेंशियल महसूस करे, तो इसका मतलब है उसकी जो टोटल एनर्जी है वो आपको थोड़ी कम करनी पड़ेगी। तो एक्चुअल में इन रियलिटी हमारे इस इक्वेशन में जो ई है, देखो यहाँ पर इस इक्वेशन में जो ई है उसका मैग्नीट्यूड v से कम है, E is less than V। तो यहाँ पे लिखो since E is less than V, hence, uh, hence V minus E is positive. अरे भाई V अगर ज्यादा है E से तो इसका मतलब V minus E करोगे तो पॉजिटिव होगा, जबकि आपने यहाँ E minus V कर रखा है तो ये एक निगेटिव क्वांटिटी होगी। तो इसको हम थोड़ा सा पॉजिटिव कर लें। तो पॉजिटिव करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको माइनस कॉमन लेना पड़ेगा। ये हो जाएगा एच क्रॉस स्क्वायर और जाएगा V minus E psi two बराबर जीरो। इसको मान ले क्वेश्चन नंबर टू, या अभी ना माने, इसको ना माने।
Let k2 square is 2m v minus E over h cross square, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर बी, और d2 psi 2 by dx square minus minus, now it will be minus, इसको हम अलग से अलग पेन से लिख दें, ये हो जाएगा minus k2 square psi 2 is 0, equation number 2। ठीक है बच्चों, तो हमारे पास दो इक्वेशन आ गए, equation number 1, equation number 2। अब सवाल होगा कि भाई इन इक्वेशन का सोल्यूशन कैसे लिखा जाएगा। तो सोल्यूशन लिखने के लिए तो हमारे पास ब्लॉच है ही। ब्लॉच ने बताया ही था कि आप जब इस तरह के पीरियोडिक रीजन में जाओगे और सोल्यूशन लिखना चाहोगे तो आपका सोल्यूशन एक खास तरीके से लिखा जा सकता है। तो हम लिख सकते हैं the solutions of above equations may written by B L O C H है, ब्लॉक नहीं, ब्लॉच थ्योरम। क्या है भाई ब्लॉच थ्योरम? ब्लॉच थ्योरम कहता है कि साई वन रीजन नंबर 1 में वो लिखा जाएगा यू वन इंटू ई की पावर आई, अच्छा हमने के मान लिया है ऑलरेडी, तो के वन के टू माना, इसको के मान लो, ठीक है, के एक्स। भाई सोल्यूशन ऐसे माना जाता था ना, u बराबर एस आई बराबर यू ई की पावर आई के एक्स, यहाँ के की value 2 pi by lambda होती थी, और हमने यहाँ पर के वन और के टू दो कांस्टेंट माने हैं जिनकी value two M E by H cross और एक two M B minus E by H cross है। थोड़ा सा नोटेशन को रखने के लिए उसको के मानते हैं। तो साई वन की वैल्यू हो जाएगी you one ई की पावर आई के एक्स, और साई टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, साई टू की वैल्यू हो जाएगी you to ई की पावर आई के एक्स। तो एक के लिए you one Bloch function माना है, दूसरे के लिए you to Bloch function माना है। और ये क्या हम मान रहे हैं, ये हमारे सॉल्यूशंस हैं। तो भैया अगर ब्लॉच थ्योरम के हिसाब से सॉल्यूशन आपको मालूम है और ये इक्वेशन नंबर 1 और 2 के सॉल्यूशन हैं, तो ये इक्वेशन ये उनको सेटिस्फाई करने चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे कि these, these equations must satisfy the respective Schrodinger equation. इनकी जो श्रोडिंगर इक्वेशन होंगी उनको ये सेटिस्फाई करेंगे, तभी तो आप इनको सोल्यूशन मानोगे। तो हमारी पहली इक्वेशन क्या है? पहली इक्वेशन है d two psi one by d two d x square plus k one का square psi one is equal to zero. तो अच्छा सोचो, अगर हम d psi one by d x लिख लें तो क्या होगा? इसका मतलब आप लिखना चाहते हो d by d x of u one, ठीक है, you one, you one जो फंक्शन है एक्स होगा, ई आई के एक्स। भाई साई वन की वैल्यू आप ये मान के चल रहे हो ना, you one ई की पावर आई के एक्स, देखो अभी ऊपर लिखा तो है, अभी आपने ऊपर ये तो लिखा है यहाँ पर, ये देखो ये यही लिखा है आपने, तो उसी का डिफ्रेंशिएशन आपको यहाँ पर अब करना होगा। चलो करो, थोड़ा सा डिफ्रेंशिएशन यही है जो थोड़ा इसमें अड़चन है। तो ये कितना हो जाएगा, दो, दो वेरिएबल ना, यू भी वेरिएबल है, यहाँ पे भी एक्स है, तो हम फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन कहते हैं, तो d u one by d x e की पावर आई के x plus u one ऐसे रह जाएगा, ई की पावर आई के एक्स और डिफरेंस हो जाएगा आई के, है ना। First function differentiation of first function multiplied by second function, फिर differentiation of second function multiplied by function. लेकिन हमें फर्स्ट डेरिवेटिव थोड़ी चाहिए, हमें तो डबल डेरिवेटिव चाहिए। आ गया, आ, अरे भी क्या आ गया, एक मिनट, हाँ, तो हमारे पास तो हमारे पास ये वैल्यू आ गई, लेकिन हमें तो डबल डेरिवेटिव चाहिए। देखो यहाँ पर, तो इसके लिए हमें क्या करेंगे, हम इसको दो बार डिफरेंट, एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे। आप जब डिफ्रेंशिएट करोगे तब यहाँ पर आपको मामला थोड़ा सा पेचीदा दिखेगा और इसको आपको बहुत ही सावधानी के साथ सॉल्व करना पड़ेगा। तो मैं आपके लिए कर रहा हूँ ये काम, आई के you one ए की पावर आई के एक्स। देखो यहाँ पर ये भी एक्स का फंक्शन है, ये भी एक्स का फंक्शन है, ये भी एक्स का फंक्शन है, ये भी एक्स का फंक्शन है। तो आपको फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन का रूल यहाँ भी लगाना पड़ेगा और first function second function differentiation का रूल यहाँ भी लगाया जाएगा। तो चलो बारी बारी से करते हैं। तो पहले तो differentiation of first function multiplied by second function plus first function वैसे रहेगा, D u one by d x, अब होगा डिफ्रेंशिएशन ऑफ सेकेंड फंक्शन, तो ये जाएगा आई के ए की पावर आई के एक्स, यहाँ होगा आई के बाहर है, differentiation of first function multiplied by second function, फिर first function differentiation of second function. ठीक है, अब क्या करोगे, अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व करो, अभी कुछ बिखरा बिखरा सा लग रहा है, देखो इसमें और क्या सॉल्व कर सकते हो। देखो इसको हम ऐसे लिख देते हैं, एक बार लिख देते हैं, d two u one by d x square a की power I k x plus I k ए की power I k x d u one by d x plus I k ए की power I k x d u one by d x plus, देखो यहाँ भी आई के है, यहाँ भी आई के है, मल्टीप्लाई होगा तो जाएगा माइनस, क्योंकि आई स्क्वायर तो माइनस वन है, तो जाएगा यू वन के स्क्वायर ई की पावर आई के एक्स। ठीक है, इतना हो जाएगा हमारे पास। अब क्या करोगे, थोड़ा सा अब देखो दोनों सम हो जाएंगे ना, ये और ये सम हो जाएंगे, तो हम इसको एक साथ लिख देते हैं। तो पहले लिखेंगे d u one by d x square e की power I k x plus two time I k e की power I k x d u one by d x minus u one k square e की पावर आई के एक्स। ठीक है, इतना हमारे पास आ गया। ओके, अब हम क्या करेंगे, इसको उठा करके इक्वेशन में पुट कर देंगे। दस, इसको ऊपर कर दें, दस we get, uh, d2u1 by dx square e की power i k x plus 2ik e की power i k x du1 by dx minus u1 k square e की power i k x plus k1 square u1 e की पावर आई के एक्स बराबर जीरो। आपने क्या किया, उठा करके ये सारी वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में रख दी। अब जब इक्वेशन नंबर वन में रख दोगे तो यहाँ पर ये दोनों तो क्लब हो जाएँगे एक साथ। तो फाइनली आपके पास आएगा d two u one by d x square plus two i k d u one by d x plus k one square k one square minus k square u one और सब में कॉमन क्या है? आई के एक्स बराबर zero. I hope you all get this. Club किया गया है। अब देखो ये तो जीरो हो नहीं सकता, ये तो एक्सपोनेंशियल का टर्म, एक्सपोनेंशियल की पावर कुछ भी रखोगे तो तो रहेगा, वो तो जीरो होगा नहीं। तो हमारे पास टर्म क्या आ जाएगा? So d u one by d x square two i k d u one by d x plus k one square minus k square is equal to into u one is equal to zero. ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गई। इसी तरह से similarly by similar manner, similarly अगर हम u2 के लिए इक्वेशन लिखेंगे तो इक्वेशन ऐसे आ जाएगी d two u two by d x square plus two i k d u two d x. अब वहां चूंकि माइनस है, वहां देखो इक्वेशन में माइनस के टू स्क्वायर है, तो उसकी, उसका असर ये पड़ेगा कि आपके पास हो जाएगा k two square plus k square u two बराबर जीरो। ये के टू है, तो जहाँ के वन है उसकी जगह के टू हो जाएगा, क्योंकि के वन प्लस में था तो प्लस रहा, लेकिन के, के, के टू माइनस में था तो उसका माइनस कॉमन ले लोगे, तो ये हमारे पास फॉर्मूला हो जाएगा। इसको मान लें इक्वेशन नंबर तीन है और इसको मान लें इक्वेशन नंबर चार है। तो इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर फोर है। अब सवाल ये उठता है कि इन इक्वेशंस को अब तो अभी कोई सोल्यूशन तो आया नहीं, एक नए तरह की सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन आ गई, लेकिन इन सारी इक्वेशन का राइट साइड जीरो है, तो राइट साइड जीरो होने का मतलब ये इक्वेशन कैसी होंगी, होमोजीनियस नेचर की होंगी। और इन इक्वेशन का जो सोल्यूशन होगा उसमें पर्टिकुलर इंटीग्रल नहीं होगा, उसमें केवल कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा। तो अगर homogeneous second order differential equation हमारे पास आती है तो हमें मालूम है कि उसके सोल्यूशन में, उसके सोल्यूशन में आ, हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होता है, पर्टिकुलर इंटीग्रल नहीं होता है। तो चलिए भाई, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन मतलब केवल एक्सपोनेंशियल के ही होंगे उसके अंदर टर्म, तो उसको लिख लेते हैं।
तो लिखेंगे the solution of above equation may written as u1 की जो होगा वो हो जाएगा a e की पावर a e की power k1 minus k into x plus a two, चलो इसको a1 कहें, a to e की power minus k one plus k x. एक में प्लस का रूट है, एक में माइनस का रूट है। ऐसे ही u2 का जो सोल्यूशन हो जाएगा वो हो जाएगा b1 e की power k two minus I k x plus b two e की power minus I k two plus I k k two plus I k into x. This is equation number five, equation number six. Now you you have to remember this कि इसको कैसे याद किया जाए। एक हिंट मैं आपको दे सकता हूँ इसका, एक हिंट आपको इतना मैं दे सकता हूँ, इक्वेशन नंबर तीन चार को और पाँच छः को ध्यान से देखो। अगर आप इन दोनों इक्वेशन को ध्यान से देखोगे तो आपको थोड़ा सा पता चलेगा। देखो यहाँ इक्वेशन नंबर यहाँ पर के वन स्क्वायर माइनस के है, तो इसका एक रूट होगा के वन प्लस के, एक रूट होगा के वन माइनस के, ऐसे तो होता है ना a plus b, a square minus b square का। तो आप जो ये वाला है माइनस वाला उसको आई के प्लस के साथ यूज करिए और जो ये प्लस वाला है उसको आई के माइनस के साथ यूज करिए। अच्छा दूसरे को क्या होगा, दूसरा देखो, दूसरा है के टू स्क्वायर, इसको ऐसे लिख सकते हो माइनस आई के स्क्वायर। अगर ऐसा लिखोगे हो जाएगा k two plus I k और k two minus I k। तो जो प्लस वाला रूट है उसको माइनस आई के साथ यूज करो और जो माइनस वाला है उसको प्लस के साथ यूज करो। यहाँ आई नहीं लगेगा, यहाँ चूंकि ऑलरेडी रूट हमारा इमेजिनरी है तो यहाँ आई नहीं लगता। तो ये दो इक्वेशन पाँच और छः हो जाएंगे, ठीक है। अभी हम कोशिश करेंगे सेकेंड हाफ वाला जो भी लेक्चर है हम आप।